आज मैं आप सभी के लिए रोज़ की चाय से अलग चाय की रेसिपी लेकर आई हूँ। आइए इस चाय को हम बनाना स्टार्ट करते हैं। यहाँ काली मिर्च ले लिए, दालचीनी, लौंग, इलायची और अदरक। अब सभी मसालों को अच्छे से कूट कर रेडी कर लेंगे। अब यहाँ एक पैन पे मैंने डेढ़ कप पानी ले लिए। पानी को अच्छे से उबाल आने पर हम अपने सभी मसालों को इसमें डाल देंगे और अच्छे से बॉयल होने देंगे। देखिए, हमने सभी मसाले डाल दिए हैं, यह बॉयल होने लगे हैं। अब यही इसी जगह पे हमें चीनी भी डाल देना है, साथ ही चाय पत्ती भी ले लेना है। अब सभी को बहुत अच्छे तरीके से बॉयल में ला लेना है। अब साथ ही यहाँ मैंने दो कप चाय के लिए पानी ले लिया था। यहाँ डेढ़ कप पानी और एक कप दूध ले लेते हैं, इसको भी मिला लेंगे, इसे भी अच्छे से बॉईल कर लेंगे। अब इसके लिए मैंने यहाँ एक ट्रिक यूज़ किया है, इससे चाय हमारी बहुत ही टेस्टी बनकर रेडी होती। यहाँ दो चम्मच मिल्क पाउडर और साथ ही एक चम्मच कॉफ़ी दोनों को मिक्स कर लेंगे। थोड़े से दूध ले लेंगे और अच्छे से इन्हें अच्छे से मिक्स करके यूज़ कर लेंगे। इसमें लम्स नहीं रहने चाहिए। अब इसको भी चाय में डाल देंगे। अब इन्हें भी अच्छे से बॉईल आने देंगे और हमारी चाय जितने अच्छे से उबलेगी उतनी ही टेस्टी बनेगी। अब हम अपने चाय को छान कर रेडी कर लेते हैं। आपको मेरी चाय की रेसिपी कैसे लगी, लाइक करें, कमेंट करें, सब्सक्राइब करें। Thank you friends.